नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, हमारे पास यहाँ पर 12 वोल्ट के दो अडेप्टर है। तो यहाँ पर जब हम मार्केट से या किसी ऑनलाइन वेबसाइट से या कहीं से अदर से जब हम इन्हें परचेज़ करते हैं तो वहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है कि 12 वोल्ट एक ampere, 12 वोल्ट दो ampere और यहाँ पर 12 वोल्ट पाँच ampere या 10 ampere इस तरीके से आते हैं। तो इन दोनों अडेप्टर को हम खोल के देखेंगे कि इनके अंदर दोनों के अंदर क्या फ़र्क होता है एक ampere और दो ampere में। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ओपन करते हैं एक ampere का अडेप्टर। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से मिलेगा, ये देखिए, और ये जो है 12 वोल्ट एक ampere. तो सबसे पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर देखिए वारंटी भी है, तो हम इसको जो यहाँ से कट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको जो है यहाँ से इस तरीके से स्क्रू लगाएंगे और इसको इस तरीके से ओपन करेंगे, क्योंकि हम ये देखेंगे कि दोनों में फ़र्क क्या है। तो ये है हमारा 12 वोल्ट एक ampere का, ये देखिए। अब हम यहीं पर दूसरा ओपन करते हैं, ये देखिए 12 वोल्ट एक ampere का है। अब हम यहाँ पर दो ampere का निकालेंगे, क्योंकि आ, हम ये भी देखना चाहते हैं कि बार एक ampere और दो ampere में कुछ फ़र्क होता है अडेप्टर के अंदर या उसके सर्किट के अंदर, क्या मतलब उसके अंदर चेंजिंग वगैरह होती है। तो यहाँ पर भी देखिए, ये देखिए वारंटी लगी हुई है, तो इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो इसकी बॉडी जो है वो थोड़ी सी हार्ड है, तो आराम से हम यहाँ पर इसको ओपन करेंगे। तो ये हमारी ओपन हो गई और ये है हमारा दो ampere का। तो इसको हम सीधा कर देते हैं। तो ये देखिए, ये है हमारा दो ampere और ये है हमारा एक ampere. तो देखा दोस्तों दोनों में क्या फ़र्क है, एक ampere और दो ampere में। तो यहाँ पर अगर कोई नॉर्मल काम आप 12 वोल्ट के अडेप्टर से करना चाहते हैं, जैसे कि कोई एलईडी वगैरह जला जलाना चाहते हैं और या कोई मतलब अदर कोई छोटा मोटा सर्किट चलाना चाहते हैं, तो यहाँ 12 वोल्ट का एक ampere का यूज कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ ज़्यादा हैवी काम करना है, ज़्यादा एलईडी जलानी है, तो उसके लिए वहाँ पर आप दो ampere का ले सकते हैं। तो देखिए मैंने आपको यहाँ दोनों ही ओपन करके दिखा दिए हैं कि एक ampere और दो ampere में क्या अंतर है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।